नेशनल क्रश कही जाने वाली पुष्पा राज की श्रीवल्ली अभिनेत्री रश्मिका मंदना अब पवन सिंह के साथ दिखेंगी। वह पवन सिंह के साथ उनके गाने में नजर आने वाली है और गाना इतना जबरदस्त है कि इस गाने के पहले पार्ट ने पवन सिंह को ग्लोबल स्टार बना दिया था। वह गाना इंटरनेशनल हिट रहा था। हम बात कर रहे हैं पवन सिंह के करियर के सबसे बड़े गाने लॉलीपॉप की, जिसके रिलीज के बाद से पवन सिंह ग्लोबल स्टार बन गए। उन्हें लॉलीपॉप स्टार के नाम से विदेशों में जाना जाता है और अब इस गाने का सीक्वल यानी लॉलीपॉप टू भी आने वाला है। पवन सिंह ने पिछले साल ही अपने लाइव और इंटरव्यूज में यह खुलासा किया था कि वह 2023 में कई बड़े हिट गाने लेकर आएंगे और इनमें से एक गाना लॉलीपॉप टू भी होगा। वैसे साल 2023 का उनका एक बड़ा गाना लहंगा लहक जाए रिलीज हो चुका है, जिसमें हरियाणवी, पंजाबी और बॉलीवुड में भी अपना नाम बना चुकी है। अपने डांस वीडियोज से दर्शकों के दिल में बसने वाली सपना चौधरी पवन सिंह के ऑपोजिट दिखी थी। यह गाना रिलीज होते ही यूट्यूब पर पूरे भारत में नंबर वन पर ट्रेंड करने लगा और अभी भी यह गाना ट्रेंडिंग लिस्ट में बना हुआ है। और सपना चौधरी को भोजपुरी में नचाने के बाद अब ये खबर आ रही है कि पवन सिंह के इंटरनेशनल हिट गाने लॉलीपॉप के सीक्वल यानी लॉलीपॉप टू में साउथ की सुपरस्टार और बॉलीवुड में अपना नाम बना चुकी, अपनी खूब अपनी खूबसूरती के कारण नेशनल क्रश कही जाने वाली रश्मिका मंदना उनके साथ दिखने वाली है। वह लॉलीपॉप टू में पवन सिंह की हीरोइन हो सकती हैं। अब इसकी सच्चाई क्या है, यह खबर कैसे बाहर आई, सारी बातें विस्तार से आपको वीडियो में आगे बताएंगे। पर उससे पहले नमस्कार, Jhamajham Bhojpuri देख रहे हैं आप और मैं हूं सन्नी मिश्रा। कैमरे के पीछे हमारे साथी विशाल खड़े हैं। पवन सिंह ने साल भर पहले अपने एक स्टेज शो में कहा था कि आपने जिसको सोचा भी नहीं होगा उसको मैं भोजपुरी में नचाऊंगा। भोजपुरी से बाहर दूसरी इंडस्ट्री के बड़े-बड़े कलाकारों को हम भोजपुरी में काम करवाने ले आएंगे। पवन सिंह ने इसे साबित भी किया। वो हरियाणवी, पंजाबी और बॉलीवुड में भी अपना नाम बना चुकी आइटम क्वीन सपना चौधरी को अपने भोजपुरी गाने में नचाते हुए दिखे। वो हरियाणा के सुपरस्टार गायिका रेणुका पवार को अपने गाने में गवा चुके हैं। वो बॉलीवुड के प्रसिद्ध और प्रतिष्ठित म्यूजिक डायरेक्टर की जोड़ी सलीम सुलेमान के साथ काम करते रहते हैं। इसके अलावा पवन सिंह बॉलीवुड का गाना तुम ही आना फेम पायल देव के साथ भी भोजपुरी में काम करते हैं। पायल देव भी बॉलीवुड की फेमस सिंगर और म्यूजिक डायरेक्टर हैं। इसके अलावा पवन सिंह बॉलीवुड के सबसे नामी गायकों में से एक सोनू निगम, जिनको मौजूदा समय में बॉलीवुड के सबसे ज़्यादा गुणी गायकों में से एक कहा जाता है, उनको भी पवन सिंह भोजपुरी में गवा चुके हैं। सोनू निगम पवन सिंह के एक छठ गीत में न सिर्फ गाते दिखे थे बल्कि उन्होंने उसमें एक्टिंग भी की थी। इसके अलावा और भी दूसरे इंडस्ट्रीज के कई बड़े कलाकार हैं जो पवन सिंह के साथ काम कर चुके हैं और करते भी हैं। और अब चर्चा हो रही है कि साउथ की बड़ी सुपरस्टार अभिनेत्री जो न सिर्फ साउथ में बल्कि पूरे भारत में फेमस है, वो बॉलीवुड की फिल्म भी कर चुकी है। हाल ही में वो अमिताभ बच्चन के साथ दिखी थी। वो अभिनेत्री अब पवन सिंह के साथ दिखने वाली हैं। रश्मिका मंदाना का स्टारडम कैसा है, युवाओं में उनका कितना क्रेज है, आप उनके सोशल मीडिया अकाउंट को देखकर इसका अंदाजा लगा सकते हैं। इंस्टाग्राम पर रश्मिका के 36 मिलियन से ज़्यादा फॉलोअर है और यह अपने आप में बहुत बड़ा नंबर है। इसके अलावा भी एक रोल, एक किरदार जिससे रश्मिका मंदना पूरे भारत में प्रसिद्ध हो गई, वह रोल है पिछले साल की ब्लॉकबस्टर फिल्म, पूरे भारत में रिकॉर्ड बनाने वाली फिल्म पुष्पा की हीरोइन श्रीवल्ली का किरदार। पुष्पा का गाना श्रीवल्ली पिछले साल सबसे ज़्यादा व्यूज बटोरने वाला गाना था और यह गाना रश्मिका मंदना के ऊपर फिल्माया गया था। फिल्म में रश्मिका का किरदार था श्रीवल्ली और इस गाने से रश्मिका पूरे भारत में बच्चे बच्चे के दिलो दिमाग में बस गई और इतनी बड़ी सुपरस्टार अब भोजपुरी में काम करने आ रही है। यह बातें अभी सोशल मीडिया पर चल रही हैं।
भोजपुरी फ़िल्म इंडस्ट्री को कवर करने वाले कुछ डिजिटल प्लेटफॉर्म इसके बारे में बात कर रहे हैं। उनके थंबनेल, उनके टाइटल और खबर में यह दावा किया जा रहा है कि पवन सिंह के इंटरनेशनल हिट गाने लॉलीपॉप के सीक्वल लॉलीपॉप टू में रश्मिका मंदना दिखने वाली हैं। हालाँकि जब पवन सिंह ने लॉलीपॉप टू गाने के बारे में जानकारी दी थी, तब उन्होंने बताया था कि इसमें एक बड़ी स्टार दिखेंगी जिसका आप लोगों ने अंदाजा भी नहीं लगाया होगा। और इस आधार पर यह बताया जा रहा है कि रश्मिका मंदना वो स्टार हैं जो पवन सिंह के साथ लॉलीपॉप लॉलीपॉप टू गाने में दिखेंगी। अब यह खबर सच्ची है या सिर्फ अफवाह है, इसकी पुष्टि तो हम नहीं कर सकते, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि भोजपुरी इंडस्ट्री को लेकर असली खबर से कुछ अलग भी थंबनेल और टाइटल बनाकर खबर बना दिया जाता है, कोई भी अफवाह उड़ा दिया जाता है। तो हो सकता है यह भी खबर एक अफवाह हो सकती है, लेकिन इसके साथ यह सच्चाई भी है कि ऐसे अफवाह कई बार सही भी हो जाते हैं। हाल ही में जो सपना चौधरी के साथ पवन सिंह का गाना लहंगा लहक जाई आया है, इसके बारे में भी ऐसी खबरें आ रही थी कि यह गाना 2023 के पहले ही महीने में रिलीज हो जाएगा, यह बहुत बड़े बजट का गाना है, इसमें सपना चौधरी दिखने वाली हैं। ये सारी बातें शुरू में एक अफवाह के साथ शुरू हुई थी, पर आगे जाकर ये खबर सही साबित हुई। अब देखना है रश्मिका को लेकर जो चर्चा है वो सही साबित होती है या महज एक अफवाह बनकर रह जाती है। बाकी आपका इस पर क्या राय है, कमेंट करके हमें अपनी राय जरूर बताइएगा। Jhamajham Bhojpuri देख रहे थे आप। भोजपुरी इंडस्ट्री से जुड़ी अन्य खबरों के लिए हमारे साथ बने रहें। धन्यवाद।